Hello everyone, this is Rahul Meena. Welcome you all in the official YouTube channel of Adda247 Regulatory Bodies in SO. तो दोस्तों SEBI Grade A का एग्जामिनेशन कुछ टाइम में आपको हो सकता है कि देखने को मिल जाए। इस पर आ, हमारी चैनल पर काफ़ी सारी वीडियोस ऑलरेडी हो चुकी है, है ना। सो, थोड़ा सा चीज़ों को लेकर आपको और अवेयर करेंगे, जैसे कि सिलेबस को लेकर और एग्जाम पैटर्न एक बार हम लोग फिर से देखेंगे ज़रा, ठीक है। सिलेबस को थोड़ा सा कंप्लीटली डिटेल्ड के साथ हम लोग यहाँ पर इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। तो आइए ज़रा बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। The very first thing is that कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर ले ताकि अपकमिंग क्लासेस और वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। एप्लीकेशन आपको जरूर से डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि अगर आप किसी भी पेड बैच में एडमिशन लेते हैं तो उसके थ्रू वन परसेंट एडिशनल डिस्काउंट आप ले सकते हैं वहाँ से, और उसके साथ साथ ही काफ़ी सारे फीचर्स इसमें उन सभी को यूज़ कर सकते हैं। तो किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन अगर आप लोग कर रहे हैं तो आपके मोबाइल फ़ोन में ये एप्लीकेशन ऐप होना ज़रूरी है, क्योंकि इसमें काफ़ी सारा फ्री कॉन्टेंट भी आपको मिलता है। दोस्तों आज जो है adda247 के सारे महापैक्स के ऊपर आप ये बोल सकते हो जितने भी महापैक्स हैं उन सभी पर आपको डबल वैलिडिटी मिलेगी, है ना। डबल वैलिडिटी मिलती है by using this referral code. अगर आप इस रेफरल कोड को यूज करेंगे तो डबल वैलिडिटी के साथ साथ आपको 78% का डिस्काउंट मिलेगा दोस्त। 77 तो नॉर्मल है, और 1% एडिशन कहाँ से मिलेगा? एप्लीकेशन ऐप के थ्रू। तो अगर किसी भी पेड बैच में ज्वाइन करना है तो ये राइट टाइम है, क्योंकि देखो आरबीआई ग्रेड बी के लिए प्रिपरेशन का सही समय अभी है कि अपनी प्रिपरेशन आपको शुरू कर देनी चाहिए। तो हम लोग का थ्री पॉइंट ओ बैच है वो आप ज्वाइन कर सकते हो, फोर पॉइंट ओ भी स्टार्ट होने वाला है वो आप ज्वाइन कर सकते हो, SEBI Grade A का बैच स्टार्ट होने वाला है वो ज्वाइन कर सकते हो, एनएचबी की प्रिपरेशन आप लोग कर सकते हो। मतलब काफ़ी सारे एग्जामिनेशन है, तो ये राइट टाइम है और राइट टाइम पे राइट मोमेंट पर अपने को एक्शन लेना जरूरी होता है बेसिकली, ठीक है। चलिए जरा शुरुआत करते हैं सेशन की। सो, <clears throat> आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे कि क्या क्या main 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 point हमें डिस्कस करने हैं आपके साथ में। सो, देखिएगा SEBI Grade A है ना, काफ़ी अच्छी जॉब है, है ना, आप सब लोग जानते हो उसके बारे में, राइट। सो सबसे पहले फटाफट से हम एजेंडा देख लेते हैं आज के सेशन का। तो एजेंडा क्या है? Complete syllabus discussion, phase one phase two क्या सिलेबस होता है इसका वो हम लोग सारा का सारा यहाँ पर डिस्कस करेंगे। बट uh, उसके पहले हम लोग थोड़ा सा नज़र डाल लेते हैं SEBI Grade A के uh, एक तरह से ओवरव्यू देख लेते हैं थोड़ा सा, है ना, कि ऑर्गेनाइजेशन का नाम जो है वो security and exchange board of India है, है ना। एग्जामिनेशन नेम अगर देखेंगे तो से, से, SEBI Grade A रिक्रूटमेंट होता है, है ना। और अगर बात कर ले पोस्ट की तो ग्रेड ए ऑफिसर के तौर पर आप ज्वाइन करते हो और इसके बाद में फिर धीरे धीरे आपकी पोस्टिंग बढ़ती रहती है, है ना। क्या क्या फर्दर पोस्ट है आगे वो भी हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। असिस्टेंट मैनेजर लीगल स्ट्रीम पर आप ज्वाइन करेंगे, है ना। इसमें अगर आप देखें सिलेक्शन प्रोसेस, तो सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहता है भाई, फेज वन का एग्जामिनेशन होगा, फेज टू होगा और इंटरव्यू होगा। तीन सेक्शंस होंगे आपके इस एग्जामिनेशन में, फेज वन, फेज टू और इंटरव्यू, ठीक है। बात कर ले SEBI Grade A के एग्जाम पैटर्न की, तो paper one and paper two MCQ वाला होगा इसके अंदर, दोनों ही लैंग्वेजेस में होगा, हिंदी और इंग्लिश, और ये ऑफिशियल वेबसाइट है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से। सो दोस्तों देखो, यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले आपको ये ध्यान रखना है कि जैसे आप लोग अगर SEBI ग्रेड ए पर ज्वाइन करते हैं आप लोग तो उसके बाद भी आपके पास कितनी सारी अपॉर्चुनिटीज हैं आगे बढ़ने के लिए, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं, है ना। प्रमोशन लेने के आप लोग एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जा, जा सकते हो, ठीक है। तो ये आपके पास ऑप्शंस रहते हैं कि भाई असिस्टेंट मैनेजर से आप लोग मैनेजर की पोस्ट पर जाओगे, है ना। मैनेजर की पोस्ट से फिर आप लोग assistant general manager, deputy general manager हो गया, जनरल मैनेजर हो गया, चीफ जनरल मैनेजर हो गया और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हो गया, है ना। अगर आप ग्रेड वाइज देख लें तो ग्रेड ए की पोस्ट पर आप ज्वाइन करोगे, देन फिर आप लोग यहाँ से शिफ्ट होके grade B, grade C, grade D, grade E, grade F और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर तक आप लोग जा सकते हो, राइट। तो एक बार ज्वाइन करने के बाद भी आपके पास में काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज़ है आगे बढ़ने के लिए, है ना। तो आपको खुद को मोटिवेटेड रखना है कि हम ये तो ज्वाइन करेंगे लेकिन मुझे ग्रेड बी पर भी जाना है, सी, डी, हर एक स्टेप पर आगे बढ़ते चलना, जितना आप लोग जा सकते हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से। अगर दोस्तों अगर हम इसकी बात कर लेंगे, जैसे आपसे पहले ही कहा कि भाई तीन फेज में आपका एग्जामिनेशन होगा, फेज वन, फेज टू और फेज थ्री, जो कि आपका इंटरव्यू राउंड होगा इसके अंदर, है ना। चलिए थोड़ा सा और आगे अगर बात कर लें, सो देखिए ये जो है इसका एग्जामिनेशन पैटर्न है पूरा का पूरा, है ना, पूरा पूरा आपके एकदम पूरा बाइफिकेट कर दिया हमने इस एग्जामिनेशन पैटर्न को। अगर फेज वन के एग्जामिनेशन की अगर बात कर लें तो आपका ऑनलाइन प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन बोल सकते हो उसको। पेपर वन हंड्रेड मार्क्स का रहेगा, पेपर टू भी हंड्रेड मार्क्स का आपका रहेगा। ये देखेंगे इसमें क्या क्या चीज़ें रहने वाली आगे, है ना, बट इतनी क्लैरिटी आपको रहना चाहिए इसके अंदर। फेज टू की अगर बात कर लें तो ऑनलाइन मेंस एग्जामिनेशन बोल सकते हैं आप लोग उसको, है ना। पेपर वन इसमें हंड्रेड मार्क्स का रहेगा, पेपर टू आपका हंड्रेड मार्क्स का इसके अंदर रहेगा। और फेज थ्री की अगर बात कर ले तो आपका इंटरव्यू राउंड होगा जो कि पंद्रह नंबर का होगा। इंटरव्यू राउंड कितना होगा इसके अंदर, फिफ्टीन मार्क्स का आपका इंटरव्यू राउंड होने वाला है। तो ये बात आपको ध्यान रहना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं फटाफट से दोस्तों। वही चीज़ें हैं, है ना, कि फेज़ वन का एग्जामिनेशन आपके पास किस तरह से टू पेपर कंसिस्ट होते हैं, मतलब होते हैं इसके अंदर, है ना, हंड्रेड मार्क्स ईच। और फेज़ टू में भी अपने पास कितने दो पेपर्स होंगे, हंड्रेड मार्क्स ईच, और इंटरव्यू अपना पंद्रह नंबर का रहने वाला है इसके अंदर, ठीक है। चलिए सो देखिए ये जो है ये नोटिफिकेशन में रहता है मेनली, है ना, कि भाई आ, आपके पास क्या क्या रहेगा, आपके पास पेपर वन फेज़ वन में क्या क्या रहने वाले हैं आपके पास, कौन कौन से सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। हंड्रेड मार्क्स का रहेगा, सिक्सटी मिनट का टाइम ड्यूरेशन रहेगा आपके पास में, और थर्टी परसेंट यहाँ पर क्या रहेगा आपका कट ऑफ रहेगा बेसिकली, ठीक है। और वहीं पर अगर पेपर टू की अगर बात कर ले तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपका एमसीक्यू ही रहेगा इसके अंदर, ऑन स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट, मतलब जिस भी स्ट्रीम से आप लोग फॉर्म को फिलअप करेंगे। हंड्रेड मार्क्स का रहेगा बेसिकली, ड्यूरेशन आपका फोर्टी मिनट्स का इसमें रहेगा और फोर्टी परसेंट आपको कट ऑफ इसके अंदर भी क्लियर करनी है। इसको थोड़ा सा डिटेलिंग के साथ देखते हैं, आइए जरा यहाँ पर देखें कि पेपर वन की अगर बात करें जितनी भी स्ट्रीम्स है सभी के लिए आप general awareness, English, quantitative aptitude, test of reasoning, reasoning ability की अगर बात कर लेंगे तो ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चंस की बात कर सकते हैं। हर में ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चंस मतलब एटी क्वेश्चंस हमारे पास होंगे। कितने क्वेश्चंस? एटी नंबर ऑफ क्वेश्चंस हमारे पास होंगे। और मैक्सिमम बात कर, मैक्सिमम मार्क्स की अगर बात करें तो हंड्रेड आपके मैक्सिमम मार्क्स इसके अंदर होंगे। थर्टी परसेंट आपको कट ऑफ लेके कट ऑफ क्लियर करना है। सिक्सटी मिनट का टाइम ड्यूरेशन यहाँ पर मिलेगा आपको।
वहीं पर अगर बात कर ले, ये अलग अलग स्ट्रीम्स का दे रखा है, बट हम लोग जनरल स्ट्रीम की बात करेंगे, है ना। जहां पर बात कर ले तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपके पास होंगे, है ना, on subjects of commerce, accountancy, management, finance, costing, companies act, okay and economics, इसके थ्रू रहेंगे, राइट। सो यहाँ पर फिफ्टी क्वेश्चंस रहेंगे, एक क्वेश्चन दो नंबर का, तो कुल मिलाकर मैक्सिमम मार्क्स आपके हंड्रेड बनेंगे। फोर्टी परसेंट कट ऑफ आपको यहाँ पर क्लियर करनी है, राइट। और आपका फोर्टी मिनट्स का क्या रहेगा, टाइम ड्यूरेशन रहेगा। दोस्तों ओवरऑल कट ऑफ की अगर बात कर लीजिए, एग्रीगेट कट ऑफ बोल सकते हो आप लोग फोर्टी परसेंट, है ना। मतलब देखो यार दो सौ नंबर का हो गया तो दो सौ में से कितना, चालीस परसेंट आप देख लो, ठीक है। इतना आपको क्लियर करना पड़ेगा, that's it, ठीक है। तो आप लोग यहाँ फेज वन आप लोग क्लियर कर जाओगे, राइट। चलिए, और नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल रहेगी आपकी, इसका इसका ध्यान रखो कि नेगेटिव मार्किंग आपकी रहेगी, जितने भी क्वेश्चंस होंगे सब में वन फोर्थ आपकी नेगेटिव मार्किंग होने वाली है यहाँ पे, ठीक है। चलिए कट ऑफ का आपको बता ही दिया है कि ठीक है कितना कितना मिनिमम आपको इसमें स्कोर करना है। बात करते हैं दोस्तों दोस्तों फेज टू की। अगर अपन फेज टू की बात कर लें तो फेज टू में पेपर वन जो रहेगा ऑल स्ट्रीम्स के लिए इंग्लिश डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा to test the drafting skills, ठीक है, क्लियर। अच्छा, डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश की बात कर ले तो भाई आपको टाइपिंग स्पीड पर काम कर लेना स्टार्टिंग से, क्योंकि ज़रूरी है वो सब चीज़ें, है ना। तो मैक्सिमम मार्क्स आपके हंड्रेड रहेंगे इसके अंदर, सिक्सटी मिनट का टाइम ड्यूरेशन आपको मिलेगा इसके अंदर, थर्टी परसेंट कट ऑफ रहने वाली इसकी, वन थर्ड इसका वेटेज आपके लिए होगा, राइट। वहीं पर अगर आप जनरल स्ट्रीम्स की यहाँ पर बात करें तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे आपके पास पेपर टू के अंदर, है ना। सब्जेक्ट्स वही हैं सारे, commerce, accountancy, management, finance, costing, companies act and economics. सबसे अच्छी बात यह है कि जो आप फेज वन के अंदर पढ़ोगे उसी को फेज टू के अंदर भी पढ़ने को मिलेगा, मतलब सब्जेक्ट्स काफ़ी सारे ऐसे हैं जो फेज वन फेज टू दोनों में कंबाइन है, है ना। तो इसमें आपको मैक्सिमम मार्क्स हंड्रेड रहेंगे, फोर्टी मिनट्स का टाइम ड्यूरेशन मिलेगा, कट ऑफ आपको यहाँ पर भी फोर्टी परसेंट की रहेगी, है ना। और ओवरऑल कट ऑफ की अगर बात कर लें यहाँ से तो फिफ्टी परसेंट आपको ओवरऑल कट ऑफ क्लियर करना पड़ेगी दोस्तों, है ना, इसको क्लियर करने के लिए। चलिए उसके बाद अलावा आपसे बोला कि दोनों, अगर हम बात कर ले कि जो क्वेश्चंस होंगे, क्वेश्चन पेपर जो होगा आपके पास में, है ना, वो आपका बाइलिंगुअल लैंग्वेज में रहेगा, हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में वो होगा आपके पास, इंग्लिश को छोड़कर सिर्फ, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये पूरा डिटेलिंग हमने इसका भी कर रखा है आपके पास, चलो ये तो हो गया है, है ना। यहाँ पर बात कर लें इंटरव्यू वाले पार्ट की दोस्त, तो आ, अगर जैसे इंटरव्यू की हम बात कर लें तो इंटरव्यू में कुल मिलाकर कितना है, फिफ्टीन मार्क्स का है। इंटरव्यू कितने मार्क्स का है, फिफ्टीन मार्क्स का है, ठीक है। तो इसमें इंटरव्यू जो होगा कि वेटेज ऑफ मार्क्स कितना, नाइन्टी परसेंट वेटेज रहेगा। मैक्सिमम मार्क्स कितने, थर्टीन पॉइंट फाइव आपको यहाँ से मिलेंगे। मैक्सिमम मार्क्स कितने, थर्टीन पॉइंट फाइव। उसके साथ साथ ही जो रिलेवेंट पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस होगा, जो जो जिस भी आप आ, मतलब जिस भी आप कैटेगरी से बिलोंग करते हो, जो जो भी आपकी मतलब क्वालिफिकेशन जो मतलब <clears throat> क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस जो है, है ना, जो क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस जो आपका रहेगा उसको भी यहाँ पर तवज्जो दिया जाएगा। सो 1.5 मार्क जो है उसको वहां से मिलेंगे, मतलब 10 परसेंट आप बोल सकते हो वहां से मिलने वाला है एक तरह से। तो इस तरह से टोटल हंड्रेड परसेंट का वेटेज बनेगा आपका इन फिफ्टीन मार्क्स का, राइट। तो जो भी आपके पास एक्स्ट्रा है उसका आपको कहीं ना कहीं तो फायदा मिलता ही है दोस्तों, हमेशा मिलता है, है ना, उस चीज़ का ध्यान रखें आप लोग, ठीक है। चलिए तो दोस्तों ये ध्यान रखना कि candidate would be required to provide experience certificate. तो देखो ऐसा नहीं है कि जैसे 1.5 मार्क्स लाने के लिए आप लोग कुछ भी मतलब फर्जी डिटेलिंग कर दो उसके अंदर, है ना, तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि वो आपको डॉक्यूमेंट्स वगैरह आपके पास होना चाहिए, एक्चुअली होना चाहिए वहाँ पर आपको शो करने के लिए, है ना, क्योंकि भाई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जब होता है ना तो चीज़ें सारी की सारी चेक की, की जाती है आप लोगों की। अब जो मेन एजेंडा है कि भाई सिलेबस क्या है सर इसका, तो सिलेबस पे थोड़ी सी चर्चा कर ली जाए, है ना। सिलेबस में अगर अपन देखें कि देखो कहीं पर भी ना फेज़ वन का जो सिलेबस है, जैसे अपन हम लोग हम लोग बात कर ले किसकी, क्वांट, रीजनिंग और इंग्लिश की, इनका दे नहीं रखा है, लेकिन जैसे प्रीवियस ईयर के जितने भी पेपर्स हमने एनालाइज की एनालाइज किए हैं, है ना, उसी पर बेस्ड हम यहाँ पर आपको बता सकते हैं कि भाई किस किस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे गए हैं, किस किस टॉपिक से हमारे पास क्वेश्चंस पूछे गए हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की, कि इस सेक्शन से कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आते हैं और कहाँ कहाँ से आए हैं, राइट। सो दोस्तों देखो यहाँ पर अगर हम लोग देख लें सिलेबस, तो ये आपका क्वांट का सिलेबस रहने वाला है <clears throat> जिसके अंदर ये वाला जो पोर्शन होता है आपका, है ना, जिसमें अंदर approximation, simplification, number series, quadratic equation, इसको स्पीड मैथ्स का पार्ट कहा जाता है कि इससे क्वेश्चंस आपके पूछे ही जाते हैं, राइट। उसके अलावा देखा जाए कि सर परसेंटेज हो गया, रेशियो एंड प्रोपोर्शन हो गया, ये दो टॉपिक जो है एकदम बेस टॉपिक्स है कि इनको आप किसी भी तरह से कोई भी एग्जामिनेशन आपका हो उसमें बिल्कुल स्किप नहीं कर सकते, ये तो आपको प्रिपेयर करना मस्ट है, है ना, क्योंकि ये अगर आपकी क्लियर होते हैं ना, ठीक है, ये आप बोल सकते हो मेथड से दो तरह की, तो ये मेथड्स अगर आपकी क्लियर हो जाती है तो आपके मतलब जितने भी अर्थमेटिक के टॉपिक्स हैं उन सभी पर आपकी ग्रिप बन जाएगी, पूरी तरह से आप पकड़ बना लोगे अपनी आप, ठीक है, राइट। तो ये वाला पार्ट आता है आपके पास, इससे क्वेश्चंस बनते हैं, राइट। उसके अलावा ये सारे के सारे टॉपिक्स जिसमें profit and loss, S I C I, partnership, average, mixture alligation, time and work, pipes and cistern, problem and trains, speed time and distance, problem boats and streams, quantity comparison, है ना। इसमें कुछ चीज़ें हम और इंक्लूड कर देंगे जैसे परमुटेशन कॉम्बिनेशन, प्रोबेबिलिटी, है ना, और कुछ कभी कभी मेंसुरेशन से भी क्वेश्चंस आपके बन सकते हैं यहाँ पे, राइट। और डेटा इंटरप्रिटेशन, इसको तो कवर करना जरूरी है क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से भी आते हैं अपने पास, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, ये सोर्सेस है, अगर बात कर ले एस क्वांट बुक की, तो आपके पास अगर एस क्वांट है बेहतर है, इसके अंदर क्वेश्चंस हम आपको मतलब इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे आपको, उससे प्रैक्टिस कर सकते हो। उसके अलावा अगर आप कोई पेड बैच अगर ज्वाइन करते हो, अगर हमारा ही पेड बैच अगर ज्वाइन करोगे तो वहाँ के नोट्स सफिशिएंट रहते हैं, राइट। और ये डेटा इंटरप्रिटेशन के लिए ये वाली बुक है adda247 की। और देखो अगर इनको आप ज्वाइन मतलब लेना चाहो बुक्स वगैरह को, तो आज डबल वैलिडिटी भी मिल रही है, तो आप लोग इस रेफरल कोड का यूज़ करके या तो कोई पेड बैच ज्वाइन कर लें, है ना, या फिर आप इस रेफरल कोड का यूज़ करके बुक्स ले सकते हैं। ये चॉइस आपकी है, आप लोग जो लेना चाहे वो ले सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो जो पार्ट है दोस्तों वो होता है रीजनिंग का। तो रीजनिंग के अंदर देखो जितना भी एनालिसिस किया उसमें ये सारे के सारे टॉपिक्स निकल कर आते हैं, जिसमें inequality, coding decoding, syllogism, machine input output, data sufficiency, arguments, alphanumeric symbol series, puzzle, seating arrangement, verbal reasoning, order and ranking, arrangements and patterns, blood relation, direction and distance, ये सारी के सारे पूछी जाती चीजें, है ना, इनसे।
और बात कर लीजिए बुक्स, तो सौरभ सर की जो बुक है ये चैंपियंस रीजनिंग बेस्ट बुक है मार्केट में, है ना। adda247 पर भी बहुत ज़्यादा सेल करी जाने वाली बुक यही है रीजनिंग के लिए, तो आप जा सकते हो इस बुक के लिए, है ना। विदाउट एनी डाउट आप इस बुक के लिए ज़रूर जाइएगा, है ना, अगर आप बुक लेना चाह रहे हो तो। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले पार्ट की तरफ, जो कि है आपका इंग्लिश। तो दोस्तों इंग्लिश में ये सारे के सारे टॉपिक से ही क्वेश्चंस पूछे गए हैं अभी तक, और आगे भी इन्हीं से पूछे जाने की उम्मीदें हैं पूरी तरह से, राइट। सोर्सेज की अगर बात करें तो आप S quant sorry S English prefer कर सकते हो। न्यूज़पेपर रीडिंग आपकी प्रॉपर रहना चाहिए, ठीक है, क्योंकि इन क्वेश्चंस पेपर में रीडिंग हैबिट आपकी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, है ना। हर जगह वो आपको काम आएगी। जब आप डिस्क्रिप्टिव लिखोगे, है ना, जब आप लोग जीए वगैरह पोर्शन वाला सॉल्व करोगे, हर जगह काम आएगी दोस्तों। अगर हम लोग बात कर लीजिए करंट अफेयर्स की, तो देखो ये सारे के सारे टॉपिक्स जो हैं जिनसे मैक्सिमम चीज़ें पूछी जाती है, है ना, जीए वाले सेक्शन में, ठीक है। और मोस्ट प्रोबेबली जो मतलब ज़्यादातर जो क्वेश्चंस बनते हैं, फ्रेम होते हैं, ये वाला पार्ट तो ही ही आपका, उसके साथ साथ इनके इर्द गिर्द काफ़ी बार क्वेश्चंस घूमते रहते हैं। जैसे आरबीआई की वेबसाइट्स वगैरह हो गया, SEBI की वेबसाइट वगैरह हो गया, उनसे रिलेटेड जितनी भी अपडेट्स आती है उनसे रिलेटेड हो गया, पीएफआरडीए हो गया, आईआरडीए हो गया, फाइनेंस फाइनेंस मिनिस्टर न्यूज़ हो गया आपके पास में, है ना, नोटिफिकेशंस हो गए जितने भी आते हैं, यूनियन बजट्स हो गया, एंड इकोनॉमिक सर्वे हो गया। तो गवर्नमेंट साइट जितनी भी है उन पर भी आपको विजिट करते रहना चाहिए इन सब के लिए, है ना। देखो अगर आप सेल्फ स्टडी करते हो तो अलग बात है कि आपको हर जगह करना पड़ेगा खुद से, और अगर आप लोग किसी पेड बैच या फिर किसी पर्टिकुलर बैच में एनरोल कर लेते हो तो वहाँ पर फिर फैकल्टी की जिम्मेदारी बन जाती है कि वो आपको गाइड करते रहेंगे, है ना, ठीक है। चलिए तो इस बात का ध्यान रखें अच्छे से, जी वाला पार्ट हो गया। अब दोस्तों फेज़ टू की बात करते हैं, तो फेज़ टू के साथ साथ ही काफ़ी सारे सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जो आपके फेज़ वन के अंदर भी आते हैं और फेज़ टू के अंदर भी रहेंगे मेनली वो, है ना। जैसे आपसे कहा ना पेपर वन पेपर टू वाला पार्ट, तो फेज़ टू के अंदर भी आपके पास वही चीज़ रहने वाली है। तो आइए ज़रा फटाफट से नज़र डाल लेते हैं इस पर। और दोस्तों देखो ये हम लोग जो डिस्कस कर रहे हैं ये एक्चुअली प्रीवियस ईयर के सिलेबस पर बेस्ड है, है ना। हो सकता है कि इस बार हल्का फुल्का कभी कुछ चेंज अगर देखने को मिलेगा तो वो आपको ज़रूर बताएंगे कि भाई सिलेबस में इस बार थोड़ा सा ये चेंज हुआ है या फिर थोड़ा सा ये चेंज हुआ है, क्योंकि जितने भी बार अभी देखा अभी तक देखा गया है तो बहुत ज़्यादा चेंज होता नहीं सिलेबस में कुछ, है ना। तो इसीलिए आपको पता रहना चाहिए चीज़ें। तो देखो यहाँ पर हमने मतलब पूरी तरह से लिखा हुआ है कि syllabus for paper two, paper two का जो सिलेबस होगा for phase one and phase two in general stream, है ना, common syllabus for both phases, common syllabus है, इसलिए आपको ज़्यादा दिक्कतें आएगी भी नहीं इसको, है ना, करने में। सबसे पहले आपके पास क्या कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी बेसिकली, तो कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी के अंदर ये सारे के सारे पार्ट्स आपको कवर अप करने पड़ेंगे, है ना। Accounting as a financial information system आपके पास हो गया, ओके, कैश फ्लो स्टेटमेंट्स हो गए, अकाउंटिंग फॉर शेयर कैपिटल हो गया आपके पास में, एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शंस हो गए, preparation and presentation of company फाइनल अकाउंट्स। तो ये आपके पास कॉमर्स एंड अकाउंटेंसी के अंदर आता है बेसिकली, है ना। तो ये सारा पार्ट आपका हो जाएगा। इसके साथ साथ ही अगर बात कर ले आगे मैनेजमेंट वाले पार्ट पे, तो management and its nature and scopes हो गया आपके पास, the role of manager in an organisation, leadership, है ना, इस पर भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं इसमें, राइट। उसके अलावा देखा जाए तो ये जो है ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट वाले पार्ट से इससे क्वेश्चंस कभी कई बार देखने मिल गए, कॉन्सेप्ट्स ऑफ एचआरडीए पर का, मोटिवेशन, मोरल एंड इंसेंटिव्स, इस पर भी क्वेश्चंस मिलते हैं आपको, है ना। कम्युनिकेशंस हो गया आपके पास में, जिसमें स्टेप इन कम्युनिकेशन प्रोसेस, ये सब कुछ आपका पूरा सिलेबस है किसमें, मैनेजमेंट वाले पार्ट का, ठीक है। फिर बात कर ले किसकी, फाइनेंस वाले पार्ट की। तो फाइनेंस में देखो फाइनेंशियल फाइनेंशियल सिस्टम से क्वेश्चंस बनते हैं, जिसमें role and functions of regulatory bodies in financial sector, जो जितनी भी रेगुलेटरी बॉडीज हैं उनका फाइनेंशियल सेक्टर में क्या रोल क्या क्या रोल है बेसिकली, है ना। तो इसमें क्वेश्चंस आरबीआई से भी पूछते हैं, SEBI से भी पूछते हैं, जितनी भी मतलब रेगुलेटरी बॉडीज है सभी को पढ़ना हमें ज़रूरी होता है, ठीक है, क्लियर। उसके अलावा बात कर ले फाइनेंशियल मार्केट्स की, तो प्राइमरी एंड सेकेंडरी मार्केट्स हो गए, forex money, bond, equity equity ETC, तो ये सारे के सारे फंक्शंस इसमें रहने वाले हैं आपके पास। जनरल टॉपिक्स की अगर बात कर लें तो basics of diabetes, okay, recent developments in financial sectors, तो हमेशा देखो करंट अफेयर्स इसीलिए कराया जाता है आप लोगों को, है ना। एफएम से रिलेटेड करंट करंट अफेयर्स भी इसमें कराया जाएगा, है ना। और जो भी जनरल अवेयरनेस की जितनी भी चीज़ें हैं उनसे रिलेटेड भी करंट अफेयर्स की क्लासेस, क्योंकि हमारे प्लेटफॉर्म वाईटी पर भी होती है और आप लोगों को पेड बैचेस के अंदर भी चीज़ें प्रोवाइड करी जाती है, है ना। तो करंट वाला जो सिनेरियो उससे अपडेट रहना बहुत ज़रूरी है हम लोगों को, ठीक है, उससे चीज़ें होंगी आपके पास में। Alternate source of finance, direct and indirect taxes हो गए आपके पास में, inflation, deflation, trends, estimates, okay, consequences and remedies, तो इन सभी पर भी क्वेश्चंस आपके इस वाले पार्ट से बनते हैं दोस्तों, ठीक है। आगे अगर देखा जाए तो अगला वाला पार्ट है आपके पास कॉस्टिंग। कॉस्टिंग के अंदर आपके पास भी काफ़ी सारे ये सारे के सारे टॉपिक्स उसके अंदर आते हैं, जिसमें overview of cost and management accounting, okay, method of costing, methods of costing कितनी तरह की है आपके पास में, जिसके अंदर जॉब कॉस्टिंग, बैच कॉस्टिंग, है ना, कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग हो गया आपके पास में, प्रोसेस ऑपरेशन कॉस्टिंग हो गया हमारे पास, costing of service service sectors की अगर बात कर लें इसमें, फिर basics of cost control and analysis, तो वो सारे के सारे पार्ट्स आपके पास हैं, है ना। लीन सिस्टम एंड इनोवेशंस कौन कौन से, वो सारे के सारे इसमें रहने वाले आपके पास में, ठीक है। और फाइव एस एस हो गया आपके पास में, टोटल टोटल प्रोडक्टिव मेंटेनेंस आपके पास हो गया, ओके, सेलुलर मैन्युफैक्चरिंग आपके पास हो गई, सिक्स सिग्मा एस हो गया आपके पास में, introduction of process innovation and business process re engineering, तो ये सारे के सारे जो टॉपिक्स आपके पास आएंगे वो कॉस्टिंग से रिलेटेड इसमें रहेंगे, राइट। और फिर रहता है आपका कंपनी एक्ट। कंपनी एक्ट्स के अंदर से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, है ना। देखो यहाँ पर जितने भी चैप्टर्स मेंशन किए गए हैं, <clears throat> जैसे chapter chapter three, chapter four, chapter eighth हो गया आपके पास में, टेंथ हो गया आपके पास, इलेवंथ हो गया, है ना, ट्वेल्थ हो गया, इस तरह के चैप्टर्स आपको मेंशन किए गए हैं। लेकिन इसको जो इसमें कुछ चैप्टर छूटे हुए हैं, है ना, कुछ चैप्टर इसमें मिसिंग है बेसिकली, तो वो मेंशन नहीं करें, लेकिन उनसे भी उनको भी पढ़ना ज़रूरी होता है, है ना, उनको भी पढ़ना ज़रूरी होता है क्योंकि वो थोड़ा बेस का काम करते हैं अपने लिए। वो बोलते हैं ना किसी भी जैसे क्वांट के अंदर आपका बेसिक क्लियर होना ज़रूरी, तो वैसे ही इनके अंदर भी आपको थोड़े से जो बेसिक वाले चैप्टर्स है उनको पहले रीड करना ज़रूरी होता है और उसके बाद फिर आप इन चैप्टर्स को अच्छे से कमांड बना सकते हो मेनली, ठीक है। चलिए, और आगे अगर देखा जाए कि इकोनॉमिक्स में, तो इकोनॉमिक्स का पार्ट ये सारा का सारा रहता है जिसमें demand and supply, market structure, okay, national income, concepts of concepts and measurement, okay, ये सब चीज़ें इसमें रहेगी आपके पास में। बैलेंस ऑफ पेमेंट आपका रहेगा, फॉरेन एक्सचेंज मार्केट्स, है ना, inflation, monetary monetary and fiscal policy, non banking financial institutions, तो ये सब कुछ आपको प्रॉपरली रीड करना होगा। इन सभी का नॉलेज आपको प्रॉपरली रहना चाहिए, ये पूरा सिलेबस में है आपके, ठीक है। और दोस्तों at the end at the end अगर बात कर लें तो paper two English, so writing skill का रहेगा बेसिकली। तो सीधे सीधे आपको लिखा हुआ कि the paper on English shall be framed in a manner to access the writing skill including expression and understanding, okay, on the topic, right. तो भैया इसलिए आपकी मेन जो होती है ना स्पेलिंग मिस्टेक वगैरह नहीं होना चाहिए, है ना, आपकी रीडिंग हैबिट मतलब रीडिंग हैबिट प्रॉपर होना चाहिए आपकी, और टाइपिंग स्पीड भी अच्छे से होना चाहिए क्योंकि पेन पेपर वाला मोड तो होगा नहीं इसके अंदर, राइट। तो इस बात का अच्छे से ध्यान रखें आप लोग, इसलिए न्यू न्यूज़ पेपर रीडिंग वगैरह का कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि जितनी रीडिंग करोगे उतनी हमारी थिंकिंग लेवल जो बढ़ता है, हम सोच सकते हैं प्रॉपरली और अच्छे से परफॉर्म भी कर सकते हैं जो भी जिस जिस भी बारे में आपको चीज़ें पूछी जाती है। क्योंकि देखिए अगर यहाँ पर राइटिंग स्किल्स की अगर बात करें तो ऐसे आपके पास रहेगा, इकोनॉमी एंड फाइनेंस के ऊपर रहता है, टेक्नोलॉजी और इंटरनेट के ऊपर रहता है, बेसिकली ऑब्स्टेक्ट्स के हो गया, सोशल सोशल इश्यूज पर हो गया आपके पास में। प्रेसिस की अगर बात कर लें so from the leading newspaper, मतलब इसलिए न्यूज़पेपर आपको पढ़ना चाहिए बेसिकली, है ना, ओके। उसके बाद रीडिंग कॉम्प्रहेंशन आपका रहेगा five question based on paragraph. Reading comprehension I think आप सभी लोग अवेयर है इस चीज़ के बारे, इस चीज़ को लेकर, ठीक है। तो ये चीज़ें आपके पास रहेगी किसमें, इंग्लिश राइटिंग स्किल्स के अंदर, ओके। तो दोस्तों ये सारा का सारा पार्ट्स आपका रहने वाला है, <clears throat> है ना, इस बात का अच्छे से ध्यान रखें, ठीक है। तो I hope कि पूरा का पूरा जो सिलेबस वाला पार्ट होगा ये आपको क्लियर होगा, है ना। और देखो आ, हम जिससे पहले ही आपको बोल चुके हैं कि ये प्रीवियस ईयर के सिलेबस से ली गई चीज़ें हैं, है ना। तो अगर इसमें कुछ भी चेंज आता है, किसी भी तरह का कोई चेंज आएगा, तो जो जैसे नोटिफिकेशन आएगा और जब सिलेबस आपको वहाँ पर भी रहेगा तो जो भी चेंज आएगा उसके अंदर वो आपको उस टाइम पर अपडेट कर दिया जाएगा। लेकिन तब तक हमें वेट तो नहीं करना है, है ना, हमें वेट नहीं करना है एक तरह से, तो लग जाइए प्रिपरेशन में। हल्का फुल्का सा चेंज आएगा कभी कभी, अगर होता भी है तो हल्का फुल्का सा चेंज होता है, है ना, ज़्यादा बहुत बड़ा चेंज होगा कि पूरा का पूरा सिलेबस ही चेंज कर दिया, ऐसा कभी कुछ नहीं होता है, ठीक है। सो वेट नहीं करना है आपको, अगर प्रिपरेशन आपको वाकई में करनी है तो बस लग जाओ, शुरू कर दो प्रिपरेशन। आप लोग सेल्फ स्टडी करनी है आप सेल्फ स्टडी कर सकते हो, और अगर आप लोग चाहते हो कि यार कोई डेडिकेटेड मेंटर हमें मिल जाए जो हमें गाइड कर दे इन सब चीज़ों को किस तरह से बैलेंस करना है, किस तरह से हम इनको एक तरह से सिंक्रोनाइज वे में कर लें एक साथ कि हमें सब कुछ प्रॉपर मिल जाए और हम सिर्फ उतना पढ़ लें और अपना काम बन जाए, राइट। तो उसके लिए आप लोग डेडिकेटेड बैच को ज्वाइन कर सकते हो। अभी फिलहाल आज के दिन में क्या है कि आपको डबल वैलिडिटी के साथ साथ यहाँ पर adda247 के जितने भी महापैक्स हैं उन पर 78% का डिस्काउंट मिलेगा, 1% एक्स्ट्रा एप्लीकेशन ऐप के थ्रू। सो ये रेफरल कोड आपको यूज करना है फॉर मैक्सिमम डिस्काउंट्स। अब कैसे इनको एनरोल कर सकते हो, देखो आपके पास ना ऑप्शन कौन कौन से होते हैं दोस्तों, या तो आप लोग बैंक महापेक प्लस के लिए चले जाओ या फिर रेगुलेटरी बॉडीज का जो महापेक होता है उसके लिए चले जाओ। अच्छा, कैसे एनरोल करना है, so let me show you, एक बार जरा आपको दिखा देते हैं दोस्तों। देखो सबसे पहले आपको विजिट करना है adda247 की वेबसाइट पर। आप लोग जाएंगे, टाइप करेंगे adda247, राइट। फर्स्ट लिंक पर क्लिक कर लीजिएगा। फर्स्ट लिंक पर जैसे ही आप लोग क्लिक करते हो तो इस तरह का कुछ इंटरफेस आपको देखने को मिलता है, है ना। अब इस इंटरफेस के बाद में आप यहाँ ऑल कोर्सेज पर क्लिक कर लीजिए। लेफ्ट हैंड साइड को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे जब आप लोग, तो आपको नजर आएगा रेगुलेटरी बॉडीज इन SO. क्या नजर आएगा? Regulatory bodies in SO. तो रेगुलेटरी बॉडीज इन SO के बाद में आपको यहाँ पर काफी सारे बैचेस नजर आएंगे, काफी सारे बैचेस आपको नजर आएंगे, है ना। काफी सारे अलग अलग बैचेस हैं जो हमने आ, आपके आने वाले हैं, है ना, और जो चल रहे हैं बेसिकली। अगर वहीं पर बात हम लोग sebi की कर लें तो दोस्त sebi का जो बैच है ये आपका sebi का बैच है, है ना, sebi का बैच है, SEBI grade A achievers club, है ना, फाउंडेशन बैच रहेगा 2024 का, राइट। तो इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हो जो कि ट्वेंटी ऑफ नवंबर से स्टार्ट होने, होने हो, हो जाएगा। तो दोस्तों ध्यान रखो, लेट नहीं करना है, आप चाहो तो इसमें एनरोल कर सकते हो, बिल्कुल कर लीजिए आप लोग, ठीक है। या फिर देखो अगर आपको लग रहा है कि नहीं सर मुझे sebi के साथ साथ ना आरबीआई भी प्रिपेयर करना है, एनएचबी भी प्रिपेयर करना है, है ना, और मुझे उसके अलावा जो भी अपकमिंग एग्जामिनेशन और भी जैसे आईएफएससी का एग्जामिनेशन आ सकता है, आईआरडी का एग्जामिनेशन आपको देखने को मिल सकता है, उन सबको भी अगर कवर करना है तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन क्या होता है फिर कि सर मैं जाऊंगा बैंक महापेक प्लस के लिए। किस पर जाऊंगा? बैंक महापेक प्लस के लिए। तो आप लोग इस पर जाइए सीधे, ठीक है। तो दोस्तों बैंक महापेक प्लस पर अगर जाते हो ना तो रेगुलेटरी बॉडीज के सारे एग्जामिनेशंस, बैंकिंग के सारे एग्जामिनेशंस, उनकी live class, video courses, test series, e books, phase one, phase two, phase three, सब कुछ कवर होगा उसमें, ठीक है। आपको बस जाना है बाय now पर, आप बाय now पर क्लिक करेंगे और बाय now पर क्लिक करने के बाद एक छोटा सा referral code, the referral code should be Y seven one zero. क्या होना चाहिए? वाई सेवन वन जीरो, इसको अप्लाई कर दीजिएगा। तो दोस्तों आप देख पाओगे कि sir six thousand five hundred fifty four point seven seven rupees में ये चौबीस महीने के लिए आपको मिल जाएगा, ट्वेंटी फोर मंथ के लिए। और अगर आपको लग रहा है कि सर ट्वेंटी फोर मंथ की मुझे जरूरत नहीं, मुझे तो एक ही साल की जरूरत है, तो आप सिक्स मंथ का ले सकते हो, है ना। आपके पास ऑप्शन क्या है, आप सिक्स मंथ का ले लीजिए, तो सिक्स मंथ में आपको डबल वैलिडिटी उसमें मिल जाएगी, तो ट्वेल्व मंथ का मिल जाएगा, है ना। तो जैसा भी आप लोग लेना चाहे ले सकते हैं। बस रेफरल कोड का ध्यान रखिएगा दोस्तों कि जो रेफरल कोड आपको यूज करना होगा यहाँ पर, that referral code should be Y seven one zero for maximum discounts. चलिए, अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। Thank you so much for joining this session. Bye bye, take care, thank you so much.